36 गण में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे, रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर और कश्मीर की खून से सिनी लाल रंकी सडकों के द्रश्य सामने आते हैं। उस पर मेरे पतिपक्षी महोदय का कहना ये कि मानवा दिकारों के अनुपानला करते हुए देश से उगरबाद और आतंग बाद को समात किया जा सकता है। आतंग्यों के आकाओं की नाकवनी हसती है और शहीद हुए हमारे जवानों के आंगन की तुलसी रोती हैं। जब एक शहीद हुए जवान की विद्वा की वेदना चिक चिक कर ये कहती है कि प्यार भी भरपूर गया। मां का सिंदूर गया। नन्यनोनी हालों की लंगोटियां चली गई। छोटी छोटी बेटियों की चोटियां चली गई। और आप के लिए तो एक आदमी मराहसाहब मेरे घर की तो रोटियां ही चली गई। महोद है किसी भी युद्ध को जीतने के लिए पहल करना सबसे ज़्यादा आवश्चक है क्योंकि इतिहास गवा है कि पहल करके बड़े-बड़े युद्धों के परिणाम बदल दिये गए हैं परन्तु आज मानवाधिकारों के कारण हमारे देश के जवान इस कदर बंदे हुए हैं कि अपनी ड्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं क्योंकि महोदै भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े होने का डर सता रहा होता है वो ये जानते हैं कि चाहिए एक उगरवादी की राइफल से निकलने वाली गोली को ये तैकर ना पड़े या ना पड़े कि वो किसे लगेगी लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर गोली को ये निर्णे लेना पड़ता है कि चाहिए वो किसी निर्दोश को लगे या ना लगे परंतु किसी निर्दोश को नहीं लगनी चाहिए यदि ऐसा हुआ तो ना तो ये समाज हमें छोड़ेगा नहीं तिल का तार बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी और महोदै मानवादिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ देना कोई वीरता नहीं एक आत्म हत्या है क्योंकि महोदै फूल को श्रिंगार दो ये मुम्किन नहीं और एक वीर को जहनकार दो ये मुम्किन नहीं जो हात बांदे सेना के ऐसे मानवादिकार का पालन संभब नहीं महोदै आज सत्यनिष्ठा के मार्ग पर चलते हुए भी हमारे देश का जवान इन आतंकवादियों इन पत्थरवाजों से डरता है क्योंकि वो जानता है कि उसकी राइफल से निकलने वाली गोली अगर टारगेट को हिट नहीं भी करेगी तो अभी 400 मिटर तक जाएगी और यदि इस बीच वो किसी निर्दोश को लग गई तो महोदै हमें अपनी नौकरी से हाथ तक दोना पड़ सकता है और महोदै अपनी नौकरी को बचाने की खातिर एक जवान आज यह सोचता है कि चाहे साप मरे या ना मरे परनतु लाठी नहीं तूटनी चाहिए क्योंकि आज हमारे देश के हाला कुछ ऐसे हो गए है कि चिरागों को हवाओं में उच्छाला जा रहा है हवाओं पर भी रोब डाला जा रहा है अरे हमी तो बुनियाद हैं अंत्रिक सुरक्षा की और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है महोदे जब पुलवामावी 44 जवान सहीद हुए 36 गड़ में 76 जवान सहीद हुए तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमारे पक्ष में आकर खड़ा नहीं हुआ परन्तु जब JNU विस्पि ध्याले में एक देश द्रोही के द्वारा भारत तेरे टुकड़े होंगे अफजल हम सर्मिंदा हैं जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं तो सारे मानवादिकार के ग्याता आकर उसके पक्ष में खड़े हो जाते हैं तभी तो क्या कहा था उस देश द्रोही ने कि तुम एक अफजल को मारोगे हर घर से अफजल निकलेगा तो मैं भारत की बेटी अपनी भारती सेरा की तरफ से आज ये ऐलान करती हूँ कि उस घर में घुसकर मारेंगे जिस घर से अफजल निकलेगा वो कोख नहीं पलने दे मैं सर्फ इतना ही कहना चाहूँगी कि मुझे अफसोस है अपने देश की नियाएक प्रकर्या पर जहां आज भी रात के बारा बजे अजमल कसाब जैसे आतंकी के लिए सरवोज नियाले के दरवाजी खोल दिये जाते हैं ऐसे देश से मानवादिकारों के अनपानला करते दर्ती के घोर गुहां से को एक सूरज ही हर सकता है क्योंकि एटम बम से रक्षा के बल एटम बम ही कर सकता है जैहिन चैभरत